नमस्कार जोहार, आप सभी का धन्यवाद रविवार होने के बावजूद आप सब उपस्थित हैं, रविवार का दिन था, पूरे प्रदेश में आज हम लोगों ने महंगाई के खिलाफ और जो मोदी सरकार की जूट है उसके खिलाफ प्रेसवारता कर रहे हैं, कल हम लोग पूरे राज्य में जिलावार धरना करेंगे, और लोगों को ये बताने का काम करेंगे, कि एंडिये के डियेने में ही लूट है, लूट कर छूट देना ये उनकी प्रविर्ति सी बन गई है, जब सिलिंडर का दाम बढ़ता गया, लोग कराते रहें, तब तक प्रधान मंत्री जी का कोई ख्याल नहीं आया, जब तक कि सिलिंडर और इस्पिर्ति रानी का फोटो एक साथ वाइरल होने लगा, और ये लगा प्रधान मंत्री जी को, कि कुछ ज़्यादा हो गया है, इसको कम करना होगा, और जन्ता ने जिस तरह से महंगाई के बिरोध में, सोशल मीडिया पर जिस तरह के कमेंट्स आए, उसमें ऐसे लगने लगा था, और एक तरफ इस्पिर्ति रानी जी का फोटो होता था, दूसरी तरफ ये लिखा होता था, कि महंगाई डाइन थाय जाते, तो उससे ये लगता था, कि कहीं न कहीं, साथ ये इस्पिर्ति रानी जी पर हमला है, लगी सच्चा ये थी, कि इस्पिर्ति रानी जी, 2013 और 2014 में जिस तरह से, जिस तरह के बिरोध करती थी, जिस तरह का तरीका था, तो निश्चित रूप से जन्ता से उनको बहुत उमीद थी, और जन्ता ने उनको कहीं न कहीं, ये बताने का काम किया, कि आप पहले बोलती थी, अब चुप क्यूं है, प्रधान मंत्री जी को चुपी तोड़नी पड़ी, और प्रधान मंत्री जी ने सिलेंडर के दाम में 200 रुपया के कम ही कर दी, पूरे देश में इस तरह का महौल बनाया गया, कि रक्षा बंधन पे बहनों को तोफा देने का काम कर रहे हैं प्रधान मंत्री जी, मनिपूर की बहनों को क्या तोफा दिया आपने, पहलवान बहनों को क्या तोफा दिया आपने, रक्षा बंधन में बहन की रक्षा करने का संकल पलिया जाता है, किन बहनों की रक्षा कर रहे हैं, उत्तर प्रदेश में जिस तरह की घटनाये सामने आ रहे हैं, मनिपूर में जिस तरह की घटनाये सामने आई, प्रधान मंत्री जी ने 36 सकेंड से ज़्यादा उस पर बोलना भी मुनासिब नहीं समझा लेकिन रक्षा बंधन के दिन ऐसा महौल बनाया गया मानों कि इसी गैस के सिलेंडर से माताओं और बहनों की इज़त बचेगी जो आप देखेंगे तो जो पिछले नौ सालों में सरकार ने रसोई गैस के दाम में लागातार बढ़ोत्री करके जनता से 31.37 करोर लोगों को लूटने का काम किया और सिर्फ हमारे उज्वला बहनों से ही 2017 से अब तक मोदी जी ने 68702 करोड रुपे लूटने का काम किया और 640.76 करोर रुपे से ज़्यादा की लूट हुई उसके बाद प्रधान मंत्री जी ने समझा कि बहुत ज़्यादा लूट लिया है और अब उस लूट में कुछ छूट देनी की बात की जाए और 1167 रुपया का सिलेंडर जार्खन में 967 रुपया का हो गया इसको सच पुछा जाए तो केंद्र सरकार ने लोगों की ऐसी हलत कर दी कि प्यास से गला सूख जाए फिर दो बुन पानी पिला कर उसके गला को सुखाया जाए और उसको कहा जाए कि तुमको जिन्दा रखने का प्रयास कर रहे हैं साड़े नौ वर्सों में इंधन में टैक्स द्वारा मोधी सरकार ने 30 लाग करूर रुपया की मुनाफ़ा खोरी की है 2014 से अब तक मोधी सरकार द्वारा गैस के सिलिंडरों में 185 परतिसत की विधी की गई और जब 200 रुपया कम किया गया तो उससे 17.5 परतिसत की कमी की गई है तो हमारा कहने का मतलब यह है कि जिस तरह से लागातार हर चीज में लूट हो रही है और जिस तरह से देश की अर्थ्विवस्था और आज आगर आप अख़बार पढ़ेंगे तो जो चर्चा है जिस तरह से जो करोर पती लोग हैं उनको किस तरह से करोरो करोर में छूट दी जा रही है ये किसी से छुपा नहीं है चाहे वो मीडिया के साथ ही हो चाहे वो बड़े उद्योगपती हो सभी को छूट दे करके कहीं न कहीं प्रभावित करने का काम किया जा रहा है कहने का सीधा मतलब यह है कि हमसे लूटा जा रहा है और लोगों को छूट दिया जा रहा है या यू कहिए कि माफ कर दिया जा रह रहा है करोडों करोर रुपए और उसके बाद जब इस तरह की बात करते हैं तो यह लगता है कि इस देश में एक ही काम हो रहा है कि गरीब को गरीब बनाते चले जाओ अमीर को अमीर बनाते चले जाओ फासला इतना बढ़ गया है कि एक आदमी के गले में 500 ग्राम का चेन है और दूसरा भूख से बिलबिला रहा है और उसका नतीजा यह होता है कि आप पूरे देश में देखेंगे तो जो लूट हत्या की घटना में बढ़ोत्री हुई है इसका भी कारण आर्थिक है जो आत्महत्या हो रही है वो आर्थिक कारणों से हो रही है तो पहले जब डबल इंजन की सरकार थी जार्खन में तब भूख से मौत होती थी अब हम लोगों ने कम से कम उस पर क्योर किया है तो फिर और तरह की घटनाय सामने आती है तो इन सब चीजों के लिए प्रधान मंत्री जी को हमें लगता है संजीत की से देखना और समझना चाहिए यह सिर्फ और सिर्फ की इंडिया की बैठक है इंडिया की तीसरी बैठक होने जा रही है पांच राज्यों में चुनाओ है तो दो सो रुपय कम कर देंगे तो जनता का ध्यान इधर भटक जाएगा उधर अडानी जी जो गोटाला कर रहे हैं जो अकबारों में खबड़े आ रही है उससे ध्यान हट जाएगा आखिर ये कब तक करते रहेंगे जनता है सब जान चुकी है और जो हाल देख रहा हूँ जिस तरह से आप चाहे आटा की बात करें पहले कहते थे कि तमाम दवाईयों पे छूट मिलेगी और इसमें ऐसा होगा उसमें वैसा होगा उसमें 32 से ले करके 100 परतिसक तक बढ़ोत्री हुई है तो जब एक तो बिमार पढ़ने के लिए कह रहे हैं दूसरा दवाम बढ़ोत्री कर रहे हैं इसका मतलब सिधा है कि जहां जाओगे लुटे जाओगे तो इस तरह का जो प्रयास चल रहा है इससे हम लोग आगाह करने के लिए और इस बात का विरोध करने के लिए हम लोग पूरे प्रदेश में कल धरना भी करेंगे और लोगों को बताना का काम करेंगे कि देश की जो जीडीपी थी वो किस तरह से गिर रही है किस तरह से डॉलर के दाम में जो डॉलर के मुकाबले रुपिया गिरता जा रहा है जो लोग कहते थे कि प्रधान मंत्री मनमोहन सिंग की उम्र का हवाला दे करके अब अगर वो कि के उम्रे से बहुत ज्यादा आगे निकल चुका है मामला तो अंतराश्टी बाजार में भी जो कच्चा तेल 2014 में कि तुल्ना में 20% कम होने के बाब जूद आज भी डिजल पेट्रॉल में के दामों में कोई कमी नहीं हुई बलकि उससे 30-40% ज्यादा दामों में बेचे जा 12% गिर चुका है तो अंतराश्टी व्यपार संतुलन भी बिगरता जा रहा है विदेशी मुद्रा भंडार लागातार कम होते जा रहे हैं तो निश्यत रूप से हम लोगों के लिए चिंता का विशय है और प्रधान मंत्री जी के लिए सिर्फ चिंता का विशय है इंडिया है इंडिया के घटक दल के लोग हैं लागातार आरोप लगाते हैं अपने उपर जो आरोप लगते हैं उसका जवाब नहीं देते हैं तो हम लोग लागातार संघर्ज करते आए हैं और एक बार फिर से हम लोगों ने महेंगाई के खिलाब हला बोल किया है